एक बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिसकस करने भी बैठेंगे और जलता तक अपने कुछ संदेश भी पहुंचाना चाहेंगे यह एक नया दोर शुरू हुआ है GMC जम्मो में और्गें ट्रांस्प्लांटेशन का सॉलिड और्गें टिशू ट्रांस्प्लांट और्गेंजेशन यहां पर सेप्टमबर 2019 में एस्टैबलीश हुई थी और काफी सारी उसमें रेजिलेक्री नॉम से डॉक्टर्स ने काफी मेहनत की हमारे यहां नोडल ओफिसर होडी उर्ओलोजी डॉक्तर इल्यास शर्मा है और सूपर स्पेशालिटी के सूपरिंटेंडेंट रॉक्तर मनोच अलोतरा और जॉइन डिरेक्टर सोटो हमारे डॉ डॉक्तर संजीब पूरी हैं जो अप्थलमालोजिस्ट है नेफ्रोलोजी डिपार्टमेंट के जो चीफ नेफ्रोलोजिस्ट जिन्होंने इसके सारी मेहनत की वो डॉक्तर राजु भंडावी है यह नाम लेने इसलिए जरूरी थे और इनके साथ बहुत सारे सपोर्टिंग डिपार्टमेंट्स जिसमें रेडियो डाइग्नोसिस जिसमें लिबॉर्टरी डिवीजन के सारे डिपार्टमेंट्स माइक्रोगालजी पथालोजी बायकिमिस्ट्री ब्लड बैंकिंग सारे डिपार्टमेंट्स सबसे जरूरी अनेस्थीजिया डिपार्टमेंट जो हमार कोडिनेशन बहुत जारा रिकौरायर्ट थी और वो खुई भी कोडिनेशन और टेरा के तेरा सक्सेस्टू रिइनल ट्रांसप्लांट्स रहे सारे मरीज बिल्कूल अच्छे से डिस्चार्ज हुए और जैसा ऊस्ट रिनल ट्रांसप्लांट होना चाहिए रिजल्स वैसे रहे तो इसमें दो चीज़ें हैं एक तो कि ये हमारे ही घर में आयुश्मान भारत के रहते बिल्कुल मुफ्त इलाज हमारे शहरी अपने ही घर में करवा पाए आज कल हम देख रहे हैं कि chronic renal disease या chronic kidney disease या CKD बहुत जारे कारणों से उभर के आ रही है तकरीवन पचास मरीज हमारे यहां रोज dialysis करवाते हैं देखा गया पिछले साल में साड़े बारा हजार dialysis हुए और अभी भी हमारे पास registered मरीज कोई पचास हैं जिनका kidney transplant किया जासे हमने शुरुआत कर दी लाइव डोनर्स के साथ इनके सगे संबंदी इनकी माताएं या पिता या सगे संबंदी जो transplant के लिए kidney donate कर सकते थे और चाहते भी थे उन्होंने की और हमने हमारे यहां जो काबिल टीम है उन्होंने यह transplant किये अब सरूरत है जागरुपता की एक और नई तरफ वो जागरुपता है organ donation की diseased organ donation जैसे बहुत सारे unfortunately road traffic accident की वजा से या कुछ ऐसे हाथ से हो जाते हैं cerebrovascular accidents की कोई लोग brain dead होते हैं जानी brain death हो चुकी है लेकिन वो potential donor है वो बहुत सारे organs उनके दो kidneys दो lungs, heart, liver बहुत सारे pancreas, small gut और बहुत सारे tissues और cornea जैसे के लोग देखनी सकते हैं तो करेटोपलास्टी के लिए cornea donate कर सकते हैं ये जागरूपता की हमारे यहां देखा गया है कि उत्री भारत में supply demand gap बहुत जागा है भारत में अगर दो लाख kidneys हमें annually चाहिए होती हैं तो कोई 7000 kidneys ही transplant हो रहे हैं बाकी के लोगों के लिए kidneys available नहीं हैं अभी पिछले दिनों प्रधानमंत्री जी मोधी जी की मन की बात जो कारिक्रम है उससे हमें पता चला कि सबसे छोटा जो donor है वो चंदिगाड में 39 years का बच्ची एक जो 49 साल की थी सिरफ और क्योंकि उसको brain to you उमर था और sorry 39 days की वो बच्ची थी 49 दिन की थी सिरफ और कोई ऐसे से पैदा हुई थी कि वो जी नहीं सकती थी उसको 49 दिन में दो बार कुछ हिर्दे गती रुप गई तो दो जिंदगियां वो बच्ची उसके माता-पिता ने भी बहुत यह अच्छा उदाहरन पेश किया और उसमें जाते-जाते दो जिंदगियां बचा दी उस बच्ची तो बहुत आप बढ़ चड़कर यह जो सब्जेक्ट है इस पर अवेर्नेस हो रही है हम सबने भी प्लेज़ फॉर्म्स भरे हैं कि जो हमारे मॉर्टल रिमेंज इंमॉर्टल रिमेंज भी मेंसे भी कुछ अगर ऑर्गेंस जो हैं वो लिए जा सके और वह बात जिंदगी के बात भी जिंदगी चलती रहे उन और्गेंस की वजह से तो वह बिल्कुल यहां पर भी शुरुवात कर दी गई है ऐसी अवेर्नेस एक्टिविटीज बहुत सारी प्लेज़ फॉर्म्स भी कोई चोदा सो हमारे यहां भर लिये गए जम्मू में भी हो रही हैं ऐसी अवेर् है तो होती है वहां पर हर कोई अपनी कॉर्णिया डोनेट कर सकता है खासकर और कॉर्णिया करने में देथ के 24 गंटे के बाद भी यह डिसीजन लिया जा सकता है तो जो लोग देख नहीं सकते यह करेटो प्लास्की से बहुत सारे लोग एक लंबी वेटिंग लिस्ट है करे यह वन-फोर्थ ही मिलते हैं थ्री-फोर्थ अभी मिलनी रहे तो यह बहुत जानने की जरूरत भी है हम अपने सारे रिसोर्स को एक बार फिर कोडिनेट कर रहे हैं हमारे वहां सोशल वरकर्स, ट्रांस्प्लांट कोडिनेटर्स, ब्रेंडेथ कमेटी पूरी और सकते हैं इसके बाद कुछ कुछ टेस्ट होते हैं कौन potential donors हो सकते हैं, इस पे हमने काम शुरू कर दिया, एक बहुत बड़ी हम exercise करने जा रहे हैं, जिस पे meetings हो चुकी है, वो भी एक coordination activity होने वाली है, जिस पे हमारे doctors, अगर कोई potential donor हो, immediately national organ transplant organization जो है, उसको inform करेंगे, तो हम यहाँ पे heart transplant नहीं करते अभी, liver transplant नहीं करते, आस्ता आस्ता उस तरफ भी जाएंगे, हम यहाँ पे अभी lungs नहीं transplant करते, covid में बहुत सारे lungs fail हो गए, तो वो noto के जो teams है, जिस जिस center में जो जो procedure होता है, वो retrieve करने आ जाती है, हमारे यहाँ, किसी भी brain dead से, वो organs को retrieve करने आ जाती है, तो जल्दी ही हम इस green corridor की exercise करने जा रहे है, जैसे हर organ कितनी देर तक viable रह सकता है, heart 4-6 घंटे में जिदर transplant होना पहुंच जाना चाहिए, kidneys 16-18 घंटे में पहुंच जानी चाहिए, liver ऐसे पहुंच जाना चाहिए, दो यह इस पे भी एक exercise जिसमें traffic police, हमारी local police यहाँ की, airport authorities, हम सारे, हमारे यहाँ के nodal officers, superintendents, हमारे जो surgeons हैं, हमारे intensivists हैं, यह ऐसी तयारिया हम कर चुके हैं, और जल्दी ही हम कुछ mock exercises करेंगे, और इस काबिल बन जाएंगे, कि जब तक हम हर organ की transplantation नहीं भी शुरू कर सकते, तब तक जिन centers में यह organ transplants हो रहे हैं, जिदर heart transplant हो रहे हैं, तो वहां तक हम hearts पहुंचा सके, ताकि यह supply demand gap कम हो जाए, अगर कोई अपना organ donate करने चाहता है, तो कैसे अपना तो register करवासनता है, यह तो आप pledge forms हर कोई भर सकते हैं, आपने भी भरे हैं, कि कभी कोई ऐसा हो, तो सगे संबंदी, और organs अपने nears and dears को उसका एक पूरा procedure है, यह सोटो में जो experts हैं, आप इंसे बात करिए, मेलिए, कु क्या general public को इस पूरी awareness मतलब देने के लिए कोई camps वगरा लगाए जा रहे हैं, या कोई schedule आशा बनाया जा रहा है, इससे general public में यह awareness जाए कि किस तरह का काम पूरो चुका है, बहुत सारी जैसे हमारी teams यहां से जाती है, educational institutions में, कोई poster competitions, कोई essay competitions, जाग लुपता के लिए कोई 140 तक activities हो चुकी है, और they are trying to reach out to general public, और आज हम आप सब के अभारी भी हैं, कि आपके माधियम से भी, कि जिंदगी के बाद भी जिंदगी चलती रहती है, यह इससे बड़ा महादान मान के चलिए कि जीते जीते रक्त दान और मर्नो प्रांत अंग दान, यह ऐसे अगर यह घ और यह 49 साल की बच्ची जिसके अंगदान हुए, उनके माता पिता का क्या satisfaction लेवल था, कि उनको लगा कि उनकी बच्ची अभी भी जिंदा है, दो लोगों को वो जिंदगी दे गई, ऐसे ही एम्स में, मन की बात में ही प्रधान मंत्री जी 65 साल की एक organ donor जो रही, हिलाज के लिए आई थी पर वो brain dead declare हो गई, तो वो कितने सारे organs, 6 लोगों को वो अपने अंग दे गई, और उनके परिवार ने भी एक अलग ही, उनके पती ने, बच्चों ने, उनके इतने महानकारे पर इतनी तसल्ली जताई, तो यह एक बहुत तसल्ली का काम है, और जागरुकता इसके उपर शाहिद काम है, तो जैसे मैंने आपको बोला कि emergency में 6 से 20 तक unfortunate deaths होती है, और जो वो सारे potential donors हैं, तो यह हमारा जो natural तरीका है, supply demand gap का, क्योंकि आप आप देख रहे हो कि liver fail हो गया, kidney fail हो गई, heart fail हो गया, lungs fail हो गई, तो जो failed organ है, उनके लिए remedy यही रहती है कि उनका organ transplant करके ही फिर से उनर जीवन मिल सकता है, मैंने एक सवाल है, क्योंकि यह लोगों की जिन्दियों से बहुत मैत्रपूर्ण है, सवाल, मुझूरा समय की बात करें तो चंडिगर क्योंगे आई, और दिनी के लिए जम्मू से लोग और दूरास गाउं से जो है, तो बहुत की बात है, जाहिस सी बात है, इलाज के लिए खर्चाता ही है, लेकिन ट्रावल और वहां पर रहने था की बड़ी समस्या है, पीजिए है कि खुटी हालत मैंने लेकि लोग बार ग्राउंड में रहते हैं, तो आपको अलगता है कि जम्मू मेह रहां बा देखिए, एक बार शुरुआत हुई, ये तेरा लोग जिनों ने यहां पर इलाज करवाया, और ये ट्रांस्प्लांट्स कराए, तो ये विश्वास की शुरुआत हो चुकी है, और यही अब पूरी ससाइटी में मैसेज अलरी जा चुका है, और बहुत सारी लोग हमारे प उसरे किसी को काम आजाता है, उनका टीशू इनको काम आजाता है, स्वाब डोनेशन, और कुछ केड़वरिक जैसे कि इनके घर में किसी घर में कोई डोनर होता ही नहीं है, तो उनको हम देख रहे हैं कि कोई ब्रेन डैक जैसे, ये रिसोर्स हमारा एक्टिवेट हो जाए, म आज नेशनल रिफेरेंस टेंडर्स या इंटरनेशनल रिफेरेंस टेंडर्स जितना वहां पे है, उतना ही यहां पे है, आप ये green corridor मौकरिल की बात की, इसमें कई डिपार्टमेंट्स की participation होगी है, कितना assurance है उन डिपार्टमेंट्स की तरफ से आपको, थाकि आप ये जो green प्रोग्राम को लेके उतनी ही सीरियसनेस उन सारे स्टेकवर्डर्स ने भी बताई प्लीस ने भी बताई फुरेंसिक डिपार्टमेंट ने भी बताई एरपोर्ट अथारिटीज ने भी बताई उन्होंने इस मैटल की और सीरियसनेस को समझा और बिल्गुल प्रो अक्टिव ली उन्होंने अपने अपने घर में अपने पार्थ की ट्रेयर्स भी करनी हैं और हम जल्दी पार्थ को जोड़के एक कर मॉफृ करके विल गैट स्तार्टिगर्ड उन्होंने लगशीं को अर्वार्ट करनी है या डॉ मेध्यी कह रहे हैं दिखें अभी हम यहां पे पैठ्ट है तो हमारा फोकस अट जागा तो मरीज से तो पेशिंट थोड़ा प्राइबेसी निवी प्राइबेस्य भी चाता है और दूसरा दॉक्तर चोड़ा अटेंचिंग टीम है यह मेनेजबंट टीम है वो हंडेट परसे पहले उसी पे फोकस करें, वो सबसे पहला हमारा दाइत होता है, उसके बाद हम आप से भी बिल्कुल आप से पूरी उज़र देते हैं आपको हम, आप से भी बिल्कुल बात करते रहेंगे, क्योंकि आप भी हमारे और कपली के बीच में होते हैं, अर्गन बैंक का क्या क्या है, क्या है क्या है आपके जाना है, अगा हमारे यहां है, बाकि और गिन बैंक ने किये जासे हुआ है, थैक यूदि बैंक क्यों सब्सक्राइज फार्ट आप झाल झाल